मेरा एक सपना है कि देखो तुझे अपनों में, तू माने ना माने है तू ही मेरे अपनों में। मेरा एक सपना है कि देखो तुझे अपनों में। Hello friends, this is Vijay Rajpushp and welcome to learner eyes by VRP. तो आइए आज हम लोग इंग्लिश सेक्शन जो चल रहा है उसका आज हम लोग पार्ट फोर देखते हैं। इंग्लिश का पार्ट फोर। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट थ्री तक देख चुके हैं। अगर नहीं देखे हैं तो आप पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया गया, आप जाकर उसमें बेसिक इंग्लिश देख सकते हैं। तो आइए आज हम लोग इंग्लिश का पार्ट फोर देखते हैं और आज देखेंगे टू बी वर्ब को किस रूप में, मेन वर्ब के रूप में देखेंगे। देखिए टू बी वर्ब को दो रूप में यूज किया जाता है, एक तो मेन वर्ब के रूप में और एक होता है एक्सोलरी वर्ब के रूप में। तो आज हम लोग टू बी वर्ब का मेन वर्ब के रूप में उपयोग देखेंगे। जब to be verb main verb के रूप में होता है तो उसका अर्थ होता है होना या बनना के सेंस में आता है। देखिएगा टू बी वर्ब का पहला जो रूप होता है वह आर, सेकेंड जो होता है वॉज वर, तीसरा बीन, चौथा विंग, पांचवा इज होता है। अब यहाँ पे देखिए बी को हम लोग कितने रूप लिखते हैं, am, are, was, were, being, been, is, इतने फॉर्म में इसका प्रयोग करते हैं। यानी बी जो है एक हेड होता है और उसके इतने रूप होते हैं, एक सूरज की तरह काम करता है। टू बी यानी मेन वर्ब के रूप में जब आप यूज करते हैं तो उसका सबसे पहले क्या क्या उपयोगिता होती है, हम कहाँ कहाँ पे इसका उपयोग करेंगे, तो आइए इसको देखते हैं। सबसे पहले टू इंडिकेट अ पोजीशन, जब हमको किसी चीज का पोजीशन दिखाना हो तो हम फैमिली में चाहे वर्क पर यानी परिवार में या काम पे, तो हम उसके लिए टू बी वर्ब का प्रयोग करेंगे। जैसे राधा मेरी बहन है तो कैसे यूज कीजिएगा, राधा इज माई सिस्टर. यहाँ पे सिस्टर जो है उसका पोजीशन बता रहा है फैमिली में। दूसरा होता है इसका प्रयोग हम लोग to express qualities about someone, किसी भी व्यक्ति के जब गुण को बताना हो, क्वालिटी को बताना हो तो उस समय भी हम टू बी वर्ब का प्रयोग करेंगे। जैसे वह एक सुंदर लड़की, देखिए सुंदर होना उसकी क्वालिटी है, तो कैसे बनेगा, she is a beautiful girl. देखिए इसमें टू बी वर्ब का प्रयोग मेन वर्ब के रूप में किया गया है। वे लोग तेज है, दे आर इंटेलिजेंट, यहाँ पे इंटेलिजेंट जो है सो आपका क्वालिटी बता रहा है। और तीसरा टू इंडिकेट अ लोकेशन, जब किसी जगह का या किसी स्थान का लोकेशन बताना हो तो उसके लिए भी हम टू बी वर्ब का प्रयोग करें। जैसे वह बगीचे में है तो आप बनाएंगे she is in the garden. यानी याद रखिएगा टू बी वर्ब का प्रयोग मेन वर्ब के रूप में जब किया जाता है तो हमेशा अपने साथ नाउन को लाएगा, एडजेक्टिव को लाएगा, एडवर्ब को लाएगा और बहुत सारे चीजों को लाता है। और दिखाएगा क्या क्या, तो सबसे पहले आपने देखा पोजीशन को दिखाएगा, क्वालिटी को दिखाएगा, लोकेशन को दिखाएगा। इतना ही नहीं दिखाता और सब चीज दिखाता है, जैसे वह उसके स्टेट को भी बताता है। जैसे हम कहते हैं कि पानी गर्म है तो गर्म होना क्या है, अगर हम कहते हैं पानी गर्म है, दी वाटर is hot, यानी पानी का गर्म होना जो है वह उसकी स्थिति को ही बताता है, स्थिति नहीं उसकी अवस्था को बताता है। यानी जब हम, और इतना ही नहीं, अगर हम किसी भी व्यक्ति के अगर पद की बात करें, पोजीशन की बात करें, तब भी जैसे वह डॉक्टर है, ही is a doctor, तो वह भी आपका टू बी वर्ब का ही प्रयोग करके हम लोग बनाते हैं। और अगर हमें किसी भी वस्तु के रूपांतरण की बात करना हो, रूपांतरण का मतलब है कि हम बोले कि बर्फ से पानी बनता है या बर्फ जो होता है बदलकर पानी बन जाता है, तो या नेचुरल फेनोमेना बताना हो जब, जरा प्राकृतिक घटना, जैसे वर्षा होती है तो it rains बोल देते हो, लेकिन हम बोले कि वर्षा हो रही है, it is raining, लेकिन वहां पे is M R main verb नहीं होता, वो हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, टू बी वर्ब का प्रयोग बहुत जगहों पर करेंगे, अन्य स्थानों पर करेंगे, और इसके यूज से हम लोग काफी महत्वपूर्ण चीजों को सीखेंगे। तो देखते हैं टू बी वर्ब का स्ट्रक्चर के रूप में कितने यूज होते हैं, तो बहुत सारे इसका उपयोगिता है, वो देखते हैं क्या करके।